गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से UPPSC, UPSSSC और ssc से संबंधित सभी एग्जाम्स के अपडेट्स आपको समय से देते रहते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं आज कौन-कौन से न्यूज़पेपर में इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं। बिहार लोक सेवा आयोग की मुख्य परीक्षा दिसंबर जनवरी में कल इसका उनहत्तरवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया गया और प्रारंभिक परीक्षा में आपके लगभग तिरपन सौ अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है। तो सबसे पहले तो जो भी प्री परीक्षा में पास हुए हैं बीपीएससी की सिक्सटी नाइन्थ, उनको हमारे चैनल की तरफ से ऑल द वेरी बेस्ट आपकी मुख्य परीक्षा के लिए। प्री में देखिए लगभग इसमें दो लाख सत्तर हजार अभ्यर्थी शामिल हुए थे और तीस सितंबर को इकतीस जिलों के चार सौ अट्ठासी केंद्रों पर यह परीक्षा कराई गई थी। विभिन्न सेवाओं के पदों के लिए चार हजार सैंतीस परीक्षार्थी हुए पास। पुलिस उपाधीक्षक मुख्य परीक्षा के लिए कुल तैंतीस हुए सफल। तो ये काफी इंपॉर्टेंट एक रिजल्ट कल आया। बिहार में इस बार काफी तेजी से काम हो रहा है। दो वहां पर टीचर्स की भर्ती काफी तेजी से आई और इसका भी रिजल्ट ठीक ठाक टाइम पर आयोग ने जारी कर दिया। सितंबर को देखिए एग्जाम हुआ था, वो हार्डली आपका दो महीने में रिजल्ट, दो महीने से भी कम में रिजल्ट आपका जारी कर दिया गया है। तो अपने मुख्य परीक्षा की तैयारी में आप लग जाइए। यहाँ पर आप cut off देख सकते हैं। अनारक्षित का cut off इक्यानवे दशमलव छह सात है, महिलाओं का चौरासी, ई डब्ल्यू एस का छियासी दशमलव छह सात, एस सी का पिछहत्तर, एस टी का seventy nine point three three और बी सी का अट्ठासी दशमलव छह सात रहा है। अगर आप देखेंगे वहीं पुलिस उपाधीक्षक जो डिप्टी एसपी होता है आपका, उसके लिए तैंतीस परीक्षार्थी सफल हुए हैं। देखिए कैंडिडेट्स कम है तो cut off ऑब्वियसली बढ़ना था, तो यहाँ पर cut off जनरल का एक सौ दो नंबर लगा है, महिलाओं का ninety one point six seven लगा है, एससी का तिरासी दशमलव तीन तीन रहा है। इसके अलावा बाकी अन्य पदों के cut off आप यहाँ पर देख सकते हैं। आईएएस बनाने का हवाई दावा, खान स्टडी पर पांच लाख रुपए का जुर्माना। देखिए आपको पता है लगातार कोचिंग संस्थानों पर इस तरीके का जुर्माना लगाया जा रहा है। खान स्टडी ग्रुप की अगर बात करें तो इन्होंने ये कहा था कि जो इशिता किशोर पिछली बार जिन मैम ने टॉप किया था उनको मिलाकर टॉप पांच अभ्यर्थी हमारे यहाँ से पढ़े हुए हैं और लगभग जो छह सौ चौहत्तर सिलेक्शन हुए थे, मैं आपको दिखाता हूँ, हाँ छह सौ बयासी सफल छात्रों में से छह सौ चौहत्तर ने उनके यहाँ मॉक इंटरव्यू दिया था जो निःशुल्क है। किंतु जांच में पाया गया कि अलग-अलग वर्षों में सिर्फ आठ छात्रों ने अतिरिक्त पाठ्यक्रमों के लिए मार्गदर्शन लिया। तो आप देख लीजिए छह सौ बयासी में से मात्र आठ बच्चे इनके यहाँ से पाए गए हैं, बाकी सारा जो इनका दावा था वो फेक था। और इसके अलावा यहाँ पर आप और देखेंगे, साथ ही सामान्य अध्ययन एवं सी सेट की तैयारी कराने वाला सर्वश्रेष्ठ आईएएस कोचिंग संस्थान होने का दावा किया गया था, लेकिन जांच में भी यह दावा भ्रामक आपका पाया गया है। ठीक है, तो लिख लीजिए पांच लाख रुपए का जुर्माना इस कोचिंग संस्थान के ऊपर लाया गया है। देखिए ये नहीं सारे ही कोचिंग संस्थान ये कर रहे हैं, आप देख लीजिए एक कैंडिडेट का फोटो लगभग दस दस पंद्रह पंद्रह कोचिंग इंस्टीट्यूट में आता है, तो आप समझ लीजिए वो किस तरीके से आता होगा। तो ठीक है, अच्छी तो सरकार, एक सरकार की तरफ से एक अच्छी पहल है, शायद आने वाले समय में इस चीज पर थोड़ी रोक लगेगी। परिषदीय विद्यालयों में अब चौदह नवंबर की भी छुट्टी रहेगी। पहले चौदह नवंबर की छुट्टी नहीं थी, लेकिन अब आपका आदेश जारी कर दिया गया है। परिषदीय विद्यालयों में चौदह नवंबर को भी छुट्टी घोषित कर दी गई है। बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव प्रताप सिंह बघेल ने सभी बीएसए को निर्देश जारी करने के लिए कहा है।
डीएलएड में एक लाख पैंसठ हजार आठ सौ चौहत्तर सीटें भरी, साठ हजार चार सौ छिहत्तर खाली। इस बार वैसे बीएड वालों ने भी काफी ज्यादा बीटीसी में आवेदन किया था, क्योंकि बीएड आपका को एलिजिबिलिटी से हटा दिया गया था, लेकिन फिर भी सीटें काफी देखिए लगभग इकसठ साढ़े साठ हजार के आसपास सीटें इसमें अभी भी खाली रह गई हैं। पीएनपी सचिव ने दूसरे चरण की काउंसलिंग में आवंटित किए संस्थान, आवंटित संस्था में छात्र और छात्राएं 18 नवंबर तक ले सकेंगे प्रवेश। आवेदन को पांच दिन बचे। पीएचडी के लिए लगभग तैंतीस सौ पंजीकरण आपके कराए गए हैं। बात हो रही है आपकी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की। क्रेट 2022 में 735 सीटों पर 6000 से अधिक पंजीकरण हुए थे। इस बार 1170 सीटों के सापेक्ष कम पंजीकरण की आशंका, तो इस बार थोड़े से रजिस्ट्रेशन पिछली बार की अपेक्षा कम हुए हैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की संयुक्त प्रवेश परीक्षा क्रेट 2023 की पंजीकरण प्रक्रिया 15 नवंबर तक चलेगी। आखिरी तारीख में पांच दिन बचे हैं और अभी पंजीकरण का आंकड़ा तैंतीस सौ ही पहुंचा है। इन तैंतीस सौ ने भी देखिए मात्र रजिस्ट्रेशन कराया है, अट्ठारह सौ ने ही अभी तक इसमें फीस जमा की है। ऐसे में इलाहाबाद विश्वविद्यालय कम आवेदनों को लेकर चिंतित है। कारण है कि पिछले वर्ष छह हजार से अधिक छात्र परीक्षा में शामिल हुए थे और इससे अधिक पंजीकरण हुए थे। तो देखते हैं, पांच दिन अभी बचे हैं, कुछ इसमें बढ़ते हैं नंबर ऑफ कैंडिडेट्स या नहीं बढ़ते। पुरानी पेंशन बहाली के लिए सीएम से मिला राष्ट्रीय शैक्षिक महासंघ, तो जो आपकी ओपीएस है, ओल्ड पेंशन स्कीम, उसको दोबारा से लागू करने की बात चल रही है, जो आपका 2005 से पहले के ज्वाइनीज को मिलती है। राष्ट्रीय शैक्षिक महासंघ के प्रतिनिधि मंडल ने शुक्रवार को पुरानी पेंशन की मांग को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से बैठक की। इसके अलावा देखिए लगातार आप देखेंगे कई जगह इसके धरने भी पिछले एक साल में चल रहे हैं। तो देखते हैं आप सरकार इसमें क्या निर्णय लेती है। दिवाली का तोहफा, तदर्थ शिक्षकों का सत्रह माह का बकाया वेतन होगा जारी। तो सरकार ने धनतेरस पर माध्यमिक के एडेड विद्यालयों के तदर्थ शिक्षकों को बड़ी राहत दी है। शासन ने लगभग सत्रह माह से रोके गए बकाया वेतन को शर्तों के साथ जारी करने का आदेश दिया है। वहीं नियमानुसार नियुक्त न होने वाले तदर्थ शिक्षकों की सेवाएं समाप्त करने का भी निर्णय लिया गया है। तो उनकी सेवाएं समाप्त की जाएंगी, बाकी सत्रह माह का वेतन जो एलिजिबल है नियमानुसार उनको दिया जाएगा। तो यही देखिए सारे इंपॉर्टेंट अपडेट थे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट वाला कल मैंने ऑफिशियल ऑर्डर डाल दिया है, तो अगर आपने वो ऑफिशियल ऑर्डर नहीं देखा है तो प्लीज़ उस ऑफिशियल ऑर्डर को जाकर देख लीजिए। इक्कीस तारीख को आयोग को जवाब देने के लिए सुप्रीम कोर्ट में कहा गया है और इक्कीस तारीख को ही इलाहाबाद हाई कोर्ट की डबल बेंच में आपके लगभग आठ से नौ केस लगे हुए हैं। तो दोनों दिन इंपॉर्टेंट है, देखते हैं। इक्कीस वाला तो है हाई कोर्ट की डबल बेंच में, तो उसका नंबर बहुत लेट लग रहा है, अब एडिशनल लिस्ट में आ रहा है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में अगर चालीस के आसपास नंबर रहेगा तो सुनवाई आपकी हो जाएगी। तो जो भी होगा मैं आपको बता दूंगा। तो रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा मैं CURRENT AFFAIRS के वीडियो भी बनाता रहता हूं, तो आप प्लीज़ वो जाकर भी देख सकते हैं। Thank you so much.